हेलो गाइस, एक बार मैं रोहित फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल Jupiter Classes में। तो गाइस, पिछली लेक्चर में हमने डिस्कस किए थे कुछ एमसीक्यूज, आई आपका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, बहुत अच्छे क्वेश्चंस के आन-, अपने आंसर्स यहाँ पे दिए। तो गाइस आज हमारा लेक्चर नंबर 5 रहने वाला है, इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कंप्यूटर की output devices कौन सी कौन सी होती हैं, ठीक है। इनकी पिक्चर्स के साथ मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। टाइमिंग रहती है गाइस आपकी वीडियो की एग्जैक्ट 1 बजे आपको वीडियो मिल जाती है, ठीक है गाइस। कुछ थोड़े से मुझे इश्यूज आ रहे हैं, नहीं तो मैं आपको लाइव आना चाहता था, मैं लाइव आके आपको पढ़ाना चाहता था, ठीक है। आपके जो डाउट्स क्लियरेंस है उसको मैं साथ साथ में डिस-, वो सॉल्व करना चाहता था, लेकिन गाइस कुछ इश्यू आ रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में। तो गाइस जैसे ही वो सॉल्व हो जाएंगे वैसे मैं आपके साथ लाइव आ जाऊंगा। उसके बाद गाइस देखिए, ये है हमारे डेली क्लासेस की रूटीन ऐसे रहने वाली है। मंडे टू फ्राइडे आपको मेरी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। पहली क्लास होगी आपकी जब तक हमारा Jammu and Kashmir का जीके जो है ख़त्म नहीं हो जाता तब तक हम इसको कंटिन्यू करेंगे। एग्जैक्टली 10 बजे आपको वीडियो मिल जाएगी। तो सेकंड क्लास जो आपको मिलेगी Computer Awareness की मिलेगी, उसकी टाइमिंग रखी है मैंने 1 बजे, आज टाइमिंग चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। और एवरी सैटरडे जो है आपको 50 एमसीक्यूज मिलेंगे बोथ कंपोनेंट के, Jammu Kashmir के भी और, और Computer Awareness के भी। तो गाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें आप और बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो गाइस डेली रूटीन हमारी ये, ये रहती है कि जो हमारी कोट होती है वो डिस्कस करते हैं, उसके बाद लेसन डिस्कस करते हैं, उसके बाद एमसीक्यूज हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं और उन एमसीक्यूज के आंसर जो हैं आपको मैं Telegram channel पे पीडीएफ के जरिए वो आपको मैं ये पूरी जो ये लेसन की पीडीएफ होती है मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ और उसी में इन क्वेश्चंस के आंसर भी प्रोवाइड किए होते हैं। तो यहाँ पे उन क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश कीजिएगा गाइज, ठीक है। तो ये है हमारी आज की जो कोटेशन है कि education is the passport to the future for tomorrow belongs to those who prepare for it today. तो गाइज सही बात कही गई है कि जो एजुकेशन जो है, ठीक है, ये एक पासपोर्ट है हमारे फ्यूचर के लिए। अगर हम आज एजुकेशन अच्छी हासिल करते हैं तो हमें फ्यूचर के लिए एक पासपोर्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो for tomorrow belong to those, ये टुमारो जो है उनके लिए बिलोंग करता है जो उसके लिए आज तैयारी करते हैं। यानी गाइस कहने का ये मतलब है अगर आप अच्छे से फ्यूचर के लिए आज तैयारी कर लेते हैं तो गाइस आने वाले टाइम में आपको कोई भी दिक्कत परेशानी की मतलब झेलना नहीं पड़ेगा आपको वो सब कुछ। अगर आप एजुकेशन को अच्छे से आज लेते हैं, एजुकेशन को अच्छे से कंप्लीट करते हैं, ठीक है, अच्छी पढ़ाई करते हैं, अच्छा हार्डवर्क करते हैं, अच्छा एफर्ट लगाते हैं, तो गाइस आपके डेस्टिनेशन आपसे दूर नहीं है, आपका फ्यूचर आपसे दूर नहीं है, आपका फ्यूचर आपका इंतजार कर रहा है। तो गाइस आज की वीडियो जो हम स्टार्ट करते हैं output devices से। तो गाइस सबसे पहले जान लेते हैं कि output devices होती क्या हैं। एक output devices जो है कंप्यूटर का ऐसा, अ, कंप्यूटर हार्डवेयर का ऐसा कंपोनेंट है जो कम्युनिकेट करता है, जो हमारे डेटा का रिजल्ट आता है, ठीक है, जो प्रोसेस किया जाता है हमारे कंप्यूटर के जरिए और कन्वर्ट करता है किसको, डिजिटल इंफॉर्मेशन को, ठीक है, एक फॉर्म इजीली रीडेबल बन जाए और उसको ह्यूमन जो है आसानी से समझ सकें, ठीक है। बहुत सारे output devices होती हैं कंप्यूटर्स की, वो हम देखेंगे आगे कौन सी कौन सी डिवाइसेस होती हैं। एक बार फिर से अगर आपको output devices के बारे में समझ नहीं आया थोड़ा वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो पहली आउटपुट डिवाइस है यहाँ पे मॉनिटर। पहले आपको मैं मॉनिटर की जो है शेप जो है वो यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ, जो इमेज है मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। देखिए गाइस, ये है हमारा मॉनिटर। I hope कि आपने सबने देखा होगा, आपके स्कूल में लगा होता है, उनके घर में भी ये मॉनिटर सबके घर में होता है। तो गाइस देखिए, इसके बारे में थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं कि मॉनिटर है क्या चीज़, ठीक है। मॉनिटर जो है इसको मॉनिटर बोलें या विजुअल डिस्प्ले यूनिट यानी कि वीडीयू। गाइस यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मॉनिटर को और क्या बोला जाता है। गाइस जो आप इस पे विजुअल्स देखते हैं, जो आप इस पे इमेजेस वगैरह देखते हैं, वो सब मॉनिटर के थ्रू ही देखी जाती है, ठीक है। ये मैन आउटपुट डिवाइस है हमारे कंप्यूटर की, ठीक है। क्या करता है, it forms image in the form of tiny dots known as pixels, ठीक है। ये एक इमेज को एक टिनी डॉट्स की फॉर्म में क्या करता है, फॉर्म करता है, तैयार करता है, इसको हम पिक्सल्स बोलते हैं, ठीक है। अब जो शार्पनेस जो होती है इमेज की, उसको हम डिटरमाइन कर सकते हैं कितने पिक्सल्स का, आपने अक्सर देखा होगा ये कितने पिक्सल का फोटो है, कितना मेगा पिक्सल है इसका, ठीक है, कितना फोटो ये ज़्यादा क्लियर ला सकता है, ठीक है। वो पिक्सल पे डिपेंड करता है कि आपकी इमेज की शार्पनेस कितनी है। तो दो किस्म, two kind of viewing screens are use for computer. तो दो किस्म की व्यूइंग स्क्रीन जो होती हैं कंप्यूटर के लिए, जो मॉनिटर होता है उसके लिए यूज की जाती है। कैथोड रे ट्यूब का याद रखिएगा, cathode ray tube and flat panel display, ठीक है। ये दो किस्म की जो व्यूइंग स्क्रीन जो है मॉनिटर के लिए यूज की जाती है। कैथोड रे ट्यूब एक बार फिर बता देता हूँ, फ्लैट पैनल डिस्प्ले इनको यूज किया जाता है, ठीक है गाइज। तो अब हम कैथोड रे ट्यूब के बारे में जान लेते हैं कि कैथोड रे ट्यूब क्या, मॉनिटर कौन सा होता है। देखो कैथोड रे ट्यूब क्या करता है, डिस्प्ले करता है जिसमें कि स्मॉल पिक्चर होती है जिसको हम पिक्सल्स बोलते हैं। छोटे छोटे पिक्चर, पिक्चर के एलिमेंट होते हैं जिन्हें हम पिक्सल बोलते हैं, और ये डिटरमाइन करता है कि इमेज का रेजोल्यूशन क्या होगा, ठीक है, इमेज की क्लैरिटी कितनी होगी। जितना smaller are the pixel the better is the image clarity और रेजोल्यूशन, ठीक है। जितनी ही छोटी जो हमारा पिक्सल होगा, ठीक है, उतनी ही बेटर रेजोल्यूशन या बेटर क्लैरिटी जो है हमारी इमेज की होगी। तो finite number of characters can be displayed on screen at once. तो बहुत सारे करैक्टर्स जो होते हैं एट एक ही टाइम पे हमें स्क्रीन पे डिस्प्ले हो सकते हैं। स्क्रीन जो है उसको डिवाइडेड, डिवाइड किया जाता है इनटू बहुत सारे करैक्टर बक्सेस के उसमें, ठीक है, जो सर्व करते हैं fixed location on the screen where stand, standard computer can be placed, जहां पे हम स्टैंडर्ड कंप्यूटर को प्लेस कर सकते हैं। देखो सिंपली आपने याद रखना है, जो कैथोड रे ट्यूब है ठीक है। अब ये क्या है, ये इसमें छोटे जो पिक्चर के एलिमेंट होते हैं इनको पिक्सल्स कहते हैं, ठीक है। अब वो इमेज की रेजोल्यूशन को क्या करते हैं, क्लैरिटी को डिटरमाइन करते हैं कि इसकी क्लैरिटी कैसी होगी, उसे हम कहते हैं कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर। फिर होता है guys flat panel display monitor. अब ये क्या होता है, ये जो फ्लैट पैनल डिस्प्ले क्या करता है, जितनी भी डिसएडवांटेज होती है सीआरटी की, ठीक है, कैथोड रे ट्यूब की, उसको ओवरकम कर लेता है। जैसे कि as they have reduced volume, weight and power requirement compare to the CRT. अब देखो गाइस इसमें क्या होता है, ये अलग-अलग शेप्स एंड साइज में आते हैं, ठीक है। यू कैन हैंग, आप उनको वॉल्स पे भी क्या कर सकते हो, हैंग कर सकते हो, ठीक है। और wear them on your wrist, और उनको आप अपने रिस्ट पे भी पहन सकते हो, ठीक है। They are used in all modern day calculators, ठीक है, इनको मॉडर्न डे कैलकुलेटर में भी यूज किया जाता है, ठीक है। वीडियो गेम्स में, मॉनिटर्स में, लैपटॉप कंप्यूटर्स में, ग्राफिक्स डिस्प्ले एटसेट्रा डिस्प्ले जो हम डिस्प्ले बोलते हैं। तो ये होता है guys flat panel display monitor, ठीक है। जितनी भी खामियां जो सीआरटी में थी, कैथोड रे ट्यूब में थी, ठीक है, उन सब खामियों को किसने दूर किया, जो फ्लैट पैनल डिस्प्ले मॉनिटर होता है, मतलब उसके आने से वो खामियां दूर हो गई। तो गाइस इसके बाद जो फ्लैट पैनल डिस्प्ले जो होता है दो टाइप के होते हैं, एमिसिव डिस्प्ले और नॉन एमिसिव डिस्प्ले, ठीक है। एमिसिव डिस्प्ले क्या होता है, एमिसिव डिस्प्ले क्या करता है, ये जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट में कन्वर्ट करता है, याद रखेगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। एमिसिव डिस्प्ले क्या करता है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में क्या करता है, कन्वर्ट करता है। जैसे कि एग्जांपल मैं आपको बता दूं, प्लाज्मा पैनल एंड एलईडी, ठीक है, जो प्लाज्मा पैनल और एलईडी, प्लाज्मा पैनल को एलईडी में करता है। एलईडी की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है आपको, एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड्स, क्या है guys, light emitting diodes, guys याद रखेगा। तो दूसरा है इसका क्या, नॉन एमिसिव डिस्प्ले। तो नॉन एमिसिव डिस्प्ले भी होती है। अब वो होती क्या है, नॉन एमिसिव डिस्प्ले जो होती हैं ये ऑप्टिकल इफेक्ट्स को यूज करती हैं, जिससे कि सनलाइट या लाइट को किसी दूसरे सोर्स से ग्राफिक पैटर्न्स में क्या करती है, चेंज करती है, कन्वर्ट करती है। गाइस याद रखिएगा कि नॉन एमिसिव डिस्प्ले क्या करती है, ये सनलाइट को या किसी लाइट को किसी दूसरे सोर्स से ग्राफिक पैटर्न में कन्वर्ट करती है। जैसे कि एग्जांपल इज एलसीडी, जो हमारी लिक्विड क्रिस्टल डिवाइस होती है, उसकी हम नॉन एमिसिव डिस्प्ले की उसको एग्जांपल ले सकते हैं। तो गाइस इसके बाद है थ्री डी मॉनिटर्स, ठीक है। थ्री डी मॉनिटर्स क्या होते हैं, ये एक ऐसा टेलीविजन है, ठीक है, जो कन्वे करता है depth perception to the viewer, ठीक है, मतलब कि व्यूअर की डेप्थ परसेप्शन को वहां पे कन्वे करता है। थ्री डी जो होता है डिस्क्राइब करता है एक ऐसी इमेज, ठीक है, जो किसी लेंथ की परसेप्शन को हमें प्रोवाइड करता है। जब थ्री डी इमेजेस को बनाया जाता है, ठीक है, ये इंटरेक्टिव होती है, जिसमें अपना जो यूज, जिसमें यूजर जो है बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता है, ठीक है, और वहाँ से वो वर्चुअल जो रियलिटी है उसको एक्सपीरियंस करता है, ठीक है। उसे हम कहते हैं कि थ्री डी मॉनिटर। आपने गाइस थ्री डी मूवीज भी देखी होंगी, ठीक है, अगर नहीं देखी है तो गाइस थ्री डी मूवीज आप देख लेना किस तरह की होती हैं। तो गाइस दूसरा है हमारा जो प्रिंटर। दूसरा है हमारा प्रिंटर, ये भी हमारी output device है। अब प्रिंटर क्या काम करता है देखेंगे, कितने किस्म के प्रिंटर होते हैं वो भी यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पे कोई भी पार्ट आपका छूटने वाला नहीं है, छोटी से छोटी चीज़ मैं यहाँ पे आपको डिस्कस कर रहा हूँ। कहते थे कि कुछ कुछ बच्चे कहते थे कि सर कंप्यूटर का जो पार्ट है थोड़ा वो ट्रिकी रहता है। तो गाइस मैं आपको कोई भी ट्रिकी यहाँ पे नहीं रहेगा, सब कुछ यहाँ पे आसानी से आपको समझाया जाएगा। जो चीज़ यहाँ पे छूटेगी, छूटने तो मैं दूंगा नहीं, अगर छूटेगी उसको मैं जो हमारे एमसीक्यूज की जो सीरीज आएगी उसमें मैं वो पार्ट आपको कवर करवाने वाला हूँ। So guys you don't need to worry. उसके बाद प्रिंटर है, प्रिंटर क्या होता है, ठीक है, प्रिंटर एक ऐसे, ये बहुत ही कॉमन output device है जिससे कि हम किसी इंफॉर्मेशन को पेपर पे प्रिंट कर सकते हैं। दो किस्म के प्रिंटर होते हैं, impact printer and non impact printer. तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं कि इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है। तो गाइस देखिए ये प्रिंटर की जो क्या है इमेज है, देखिए इसे हम प्रिंटर कहते हैं, जिससे कि हम किसी इंफॉर्मेशन को किसी पेपर पे क्या कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। तो गाइस इम्पैक्ट प्रिंटर्स क्या होते हैं, ये वो प्रिंटर जो होते हैं जो करैक्टर्स को, ठीक है, स्ट्राइकिंग अगेंस्ट अ रिबन, ठीक है, एक रिबन जो होता है उसके अंदर लगा होता है प्रिंटर के अंदर, तो उसको पेपर के ऊपर क्या करते हैं, उसको रिबन को स्ट्राइक करने के बाद पेपर पे वो सारी इंफॉर्मेशन हमें कैरेक्टर्स जितने भी होते हैं वो आ जाते हैं, इन्हें हम कहते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर्स। तो इसके एग्जाम्पल देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। तो इम्पैक्ट प्रिंटर जो होते हैं ये लो कास्ट के होते हैं, but they happen to be very noisy. इसमें क्या होता है, ये बहुत शोर करते हैं, ये छोटी इनकी कास्ट कम होती है लेकिन ये शोर बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है, उनकी लो कास्ट के कारण, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा प्रिंटिंग कर सकते हैं पर बल्क प्रिंटिंग, ठीक है। तो इसके क्या होता है, फिजिकल कंटेक्ट होता है पेपर के साथ टू प्रोड्यूस एन इमेज, ठीक है, यहाँ पे फिजिकल कंटेक्ट होता है पेपर के साथ, ठीक है, टू प्रोड्यूस एन इमेज। अगर एक इमेज को प्रोड्यूस करना है तो उसका फिजिकल कंटेक्ट रहता है पेपर के साथ। तो गाइस दूसरा इसमें क्या होते हैं, कुछ इसके एग्जांपल देखिए, करेक्टर प्रिंटर। अब करेक्टर प्रिंटर्स क्या होते हैं, ये ऐसे प्रिंटर्स के ऐसे प्रिंटर होते हैं, ठीक है, जो एक करेक्टर एट अ टाइम क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं, ठीक है। इनको आगे करेक्टर प्रिंटर्स को भी फर्दर डिवाइड किया गया है, वो आगे देखेंगे, वो होते हैं कौन से कौन से, dot matrix printer and daisy wheel printer. तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कौन से कौन से होते हैं, ये बहुत ही पॉपुलर प्रिंटर हैं, ठीक है, because of their ease of printing features, क्योंकि इसके प्रिंटिंग फीचर्स जो हैं बहुत ही ईजी हैं, ठीक है। तो they come at a low cost, ये बहुत ही छोटी कास्ट में आते हैं, बहुत ही कम कास्ट में आते हैं, बहुत ही कम कीमत पे आते हैं, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ये हर एक करेक्टर जो होता है उसको हम डॉट डॉट्स और हेड की फॉर्म के पैटर्न में इसको प्रिंट किया जाता है। ये डॉट्स और हेड जो होते हैं, ठीक है, इनका मैट्रिक होता है बना हुआ pin the size five into seven, seven into nine, nine into seven, ठीक है, इस मैट्रिक्स में वो बने हुए आते हैं जिसमें हम एक करेक्टर को फॉर्म कर सकते हैं, इसलिए इसको डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहा जाता है। तो गाइज आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा। फिर है हमारा अगला लाइन प्रिंटर। क्या है गाइज, लाइन प्रिंटर्स क्या होते हैं? लाइन प्रिंटर्स वो प्रिंटर होते हैं जो एक लाइन को एट अ टाइम क्या कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। जो लाइन प्रिंटर की जो स्पीड होती है वो लिमिटेड होती है by the speed of cartridge use. जो उसमें कार्ट्रिज यूज की जाती है गाइस, कार्ट्रिज आपको बता दूं कि क्या होता है, जो उसमें इंक, सिंपल इंक जो उसमें डाली जाती है, ठीक है, उसे हम कार्ट्रिज कहते हैं, ठीक है। जो जो उसमें कलर आएंगे, स्पीड जो है लिमिटेड रहती है क्योंकि इस कार्ट्रिज उसमें जो यूज यूज किया जाता है उसकी स्पीड से। इनको फिर बाद में डिवाइड किया गया है दो टाइप्स में, drum printer and chain printer. तो गाइस ड्रम प्रिंटर क्या होता है, ये प्रिंटर जो होता है लुक्स लाइक अ ड्रम, ये एक ड्रम की तरह दिखता है, ठीक है, शेप में, that's why it's called drum printer. The drum surface is number of tracks, जो ड्रम के सरफेस में बहुत सारे ट्रैक्स होते हैं। फिर है चेन प्रिंटर। तो चेन प्रिंटर क्या होता है, इस प्रिंटर में क्या होता है, क्योंकि चेन जो होती है करैक्टर्स की एक इसको यूज की जाती है, इसलिए इसको चेन प्रिंटर कहा जाता है। और जो स्टैंडर्ड करेक्टर सेट जो होता है 48 का हो सकता है, 64 का, 96 करेक्टर्स का, इसमें एक सेट हो सकता है, इसे हम कहते हैं कहेंगे गाइस चेन प्रिंटर कहेंगे। तो फिर होते हैं गाइस नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर वो अभी तक जो हमने पढ़े वो इम्पैक्ट प्रिंटर्स थे, तो बहुत ही लो कास्ट के होते हैं और बहुत शोर करते हैं, ठीक है। उसके बाद नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स कौन से होते हैं, ये प्रिंटर जो होते हैं करैक्टर्स को बगैर फिजिकल कंटेक्ट पेपर के बगैर निकाल सकते हैं, ठीक है। ये without striking against the ribbon and on to the paper, ठीक है, ये किसी रिबन पे स्ट्राइक नहीं करते हैं और किसी पेपर पे स्ट्राइक नहीं करते हैं, ठीक है गाइस। ये प्रिंटर जो होते हैं एक complete page at a time print कर सकते हैं, इसलिए इसको पेज प्रिंटर भी कहा जाता है। याद रखिएगा गाइस, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स को पेज प्रिंटर भी कहा जाता है। ये दो किस्म के प्रिंटर होते हैं, laser print printers and ink jet printers. तो गाइस लेजर प्रिंटर्स कौन से होते हैं, ये नॉन इम्पैक्ट पेज प्रिंटर होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, लेजर लाइट को यूज करते हैं जिससे कि वो डॉट्स उसमें जिन डॉट्स की उसको जरूरत है उसको वो पेज पे प्रिंट करने के लिए, फॉर्म करने के लिए उसको यूज कर सके। इसे हम कहेंगे गाइस लेजर प्रिंटर। इसके बाद है हमारा इंक जेट प्रिंटर्स। तो इंक जेट प्रिंटर के बाद अच्छी तरह दिखेगा यहाँ पे क्या है, इंक जेट प्रिंटर जो है ये न्यू टेक्नोलॉजी है, न्यू टेक्नोलॉजी के नॉन इम्पैक्ट करैक्टर प्रिंटर्स हैं।
ये प्रिंट करते हैं कैरेक्टर्स को via spraying small drop of ink on to the paper. अगर स्मॉल ड्रॉप ऑफ इंक जो है हम पेपर पे स्प्रे करेंगे, उससे इंकजेट प्रिंटर्स क्या करते हैं, बहुत हाई क्वालिटी के आउटपुट जो है प्रेजेंटेबल फीचर के साथ उसको क्या कर सकते, क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। नॉइजलेस होते हैं, इसमें कोई शोर वगैरह नहीं होता है। और इसके बहुत सारे प्रिंटिंग जो मोड हैं उसके स्टाइल्स अवेलेबल होते हैं, किसी भी स्टाइल में आपने करना हो, ठीक है। इसको क्या कलर्ड प्रिंटर भी कहा जाता है, याद रखेगा गाइस, इंकजेट प्रिंटर्स को कलर प्रिंटर भी कहा जाता है। मॉडल जो होते हैं इंकजेट प्रिंटर्स के, ठीक है, उसको हम उसकी मल्टीपल कॉपीज भी निकाल सकते हैं, ठीक है गाइस, मल्टीपल कॉपीज भी इस प्रिंटर से हम निकाल सकते हैं। तो गाइस तीसरी जो output device है हमारे पास वह है गाइस हेडफोन्स। तो हेडफोन सबके पास होते हैं, आई होप कि आपके पास भी होंगे। हेडफोन जो होते हैं इनको हम एयरफोन्स भी कहते हैं। तो हेडफोन एक हार्डवेयर डिवाइस है, ठीक है, that either plugs into your computer line out or your speakers and allow you to privately listen to audio without disturbing anyone else. तो गाइस इसको हम वहाँ पे जो, अ, हमारा कंप्यूटर डिवाइस हो या हमारा फ़ोन का डिवाइस हो वहाँ पे भी इसको लगाते हैं ताकि प्राइवेटली हम उसकी आवाज़ को सुन सके जो ऑडियो वहाँ से स्पीकर्स में आ रही है, ताकि दूसरे डिस्टर्ब ना हो, ठीक है। तो एक बार पिक्चर आपको दिखा लेता हूँ मैं हेडफोन्स की। देखेगा ये हेडफोन्स है हमारे, ठीक है, इनको एयरफोन्स भी कहा जाता है। दूसरे किस्म के एयरफोन्स भी होते हैं जो अभी आप शायद यूज़ कर रहे होंगे, यूज़ करके आप इसको पढ़ रहे होंगे, ठीक है गाइज। इसे हम कहते हैं एयरफोन। जो पिक्चर जो होती है इसे एक एग्जांपल होती है यूएसबी हेडसेट की, ठीक है, from Logitech with a microphone with a popular solution for computer gaming. जो कंप्यूटर में जो लोग गेम खेलते हैं, ठीक है, वो लोग ज़्यादा करके हेडफोन्स को यूज़ करते हैं। ये पिक्चर देख रहे हैं आप यहाँ पे। तो चौथा जो हमारे पास output device है गाइज वो है स्पीकर। आई होप कि आप प्रिंटर्स के बारे में भी समझ गए होंगे, हेडफोन्स के बारे में भी समझ गए होंगे। अब स्पीकर के बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। पहले आपको स्पीकर्स की मैं इमेज दिखा देता हूँ। देखिए गाइस ये है हमारे पास स्पीकर्स की इमेज, कुछ इस तरह से, इस तरह से होती है, ठीक है। तो अब इसमें हार्ड, ये हार्डवेयर डिवाइस है, ठीक है, इसको कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। कंप्यूटर का जो साउंड कार्ड उसको कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। जितनी भी फिर आउटपुट साउंड होती है कंप्यूटर के जरिए जो साउंड होती है वो सब इन स्पीकर के जरिए ही निकाली जाती है, ठीक है। It needs a sound card, इसको एक साउंड कार्ड की ज़रूरत होती है जिसको हम सीपीयू के साथ कनेक्ट करते हैं, ठीक है। फिर वो इसी कार्ड के ज़रिए क्या होता है, साउंड को, साउंड वहाँ पे जनरेट होती है, ठीक है। इनको म्यूज़िक सुनने के लिए यूज़ किया जाता है for being audible in seminars. तो सेमिनार्स में ताकि सब लोग सुन सकें, कंप्यूटर की इतनी ज़्यादा आवाज़ तो होगी नहीं कि वहाँ पे सबको सुनाए, इसलिए यहाँ पे स्पीकर्स को यूज़ करना पड़ता है। या आप फिर से इसकी इमेज देख रहे हैं। इसके बाद गाइस हमारे पास प्रोजेक्टर, एक बार मैं आपको प्रोजेक्टर की आपको इमेज दिखा देता हूँ, उससे आपको ज़्यादा, ज़्यादा समझ आएगा।
गाइस देखिएगा बड़े बड़े जो सेमिनार्स होते हैं वहाँ पे आपने देखा होगा, वेबिनार्स होते हैं वहाँ पे आपने देखा होगा कि ये जो प्रोजेक्टर जो होता है इसको लगाया जाता है, यहाँ से सीधा क्या होता है, जो पर्दा होता है, मतलब जो कंप्यूटर में यहाँ पे दिखाया जाता है वो इस प्रोजेक्टर के जरिए स्क्रीन पे आगे दिखाया जाता है, आगे शो होता है। तो गाइस प्रोजेक्टर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि है क्या ये। गाइस सिंपली तो एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, जिसको हम क्या कर सकते हैं, एक कंप्यूटर में जो इमेज है, ठीक है, उसको हम एक बहुत बड़ी चीज़ पे आगे शो कर सकते हैं, फ्लैट चीज़ पे, ठीक है, यूजुअली लाइटली कलर्ड सरफेस, ठीक है, जिसका सरफेस कैसा होना चाहिए, लाइटली कलर्ड होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा कलर होगा तो दिखाई नहीं देगा, ठीक है, हैवी कलर होगा, ठीक है, वो दिखाई नहीं देगा। जैसे कि प्रोजेक्टर को है, जब कहीं मीटिंग वगैरह होती है वहाँ पे यूज़ किया जाता है, ठीक है, जिससे कि वो सारे पार्टिसिपेंट्स को इन्फॉर्मेशन जो वहाँ पे प्रेजेंट होती है उसको आसानी से मतलब कि लोगों को दिखा सकते हैं। इसके बाद है हमारा ये प्रोजेक्टर की एक बार इमेज फिर देखिए। तो गाइस आप कुछ क्वेश्चंस हैं आपके सामने, आई होप कि आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से एंजॉय करेंगे और इन क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो पहला है guys, which of the following groups consist of only input devices. तो अब इनमें से किस ग्रुप में सिर्फ इनपुट output devices ही हैं आपको बताना है। पहला ऑप्शन है scanner, printer, monitor, keyboard, printer, monitor, mouse, printer, monitor, plotter, printer, monitor. तो गाइज आप इसका आंसर देंगे। तो गाइज इसके आंसर की चिंता नहीं करनी है आपको, जो मेरी पीडीएफ आपको मिलेगी उसमें इनके आंसर्स आपको मिल जाते हैं। तो गाइज लेकिन यहाँ पे मैं इनके आंसर्स प्रोवाइड नहीं करता हूँ क्योंकि आपकी भी कुछ प्रैक्टिस होनी चाहिए, इसे पता लगेगा कि आपने किस तरह से जो लेक्चर है उसको एंजॉय किया है, पीछे देखा है, अच्छे से पढ़ा है नहीं पढ़ा है। एक कीबोर्ड जो है this kind of device, keyboard किस किस्म की डिवाइस होती है, black device, input device, output device और वर्ड प्रोसेसिंग डिवाइस, ये आप मुझे COMMENT BOX में बताएंगे, ठीक है गाइज। तो गाइज अगला जो क्वेश्चन है आपके सामने, अरिथमेटिक ऑपरेशन। अब अरिथमेटिक ऑपरेशन में क्या होता है, वीडियो को यहाँ पे पॉज कीजिएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन को पढ़िएगा अच्छे से, ठीक है, फिर इसको सॉल्व कीजिएगा। अगर आपसे नहीं होता है तो गाइज तो इस क्वेश्चन को आप फिर पीडीएफ में देखिएगा इसका आंसर क्या है। यह है अगला question, series of instructions that tells a computer what to do and how to do it is called. एक सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है कंप्यूटर को बताती है क्या करना है क्या नहीं करना है। अब वो क्या है, प्रोग्राम है, कमांड है, यूजर का रिस्पॉन्स है या प्रोसेसर है, ठीक है, इसका आंसर आप मुझे COMMENT BOX में बताएंगे। तो गाइस ये लास्ट क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन मैं डेली यहाँ पे आपको पूछता हूँ। Which part of the computer display the work done, ठीक है, इनमें से कौन सा कंप्यूटर का पार्ट है, ठीक है, जो डिस्प्ले करेगा कि काम हो गया है, रैम, प्रिंटर, मॉनिटर या रोम, ठीक है, इसका आंसर आप COMMENT BOX में दीजिएगा, नहीं आएगा तो आप पीडीएफ में इसका आंसर देख लीजिएगा।
तो गाइज़ यहीं पे वीडियो को ख़त्म करते हैं। ज़्यादा लेंथी वीडियो को रखना ही नहीं है क्योंकि कुछ बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा बोर हो जाते हैं। ठीक है गाइज़ यहीं पे वीडियो खत्म करते हैं। गाइज़ वीडियो में कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके अपना फीडबैक दें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ भी ताकि वो भी इसका आनंद उठा सकें, वो भी कुछ चीज़ सीख सीख सकें अगर आपने कोई चीज़ यहाँ पे सीखी है तो। तो गाइज़ बेल आइकन दबाना ना भूलें शेयर करने के बाद, सब्सक्राइब करने के बाद, ठीक है। तो गाइज़ वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। Thanks, God bless you all.